दोस्कों नमस्कार स्वागत है आप सबके पर नाम है मेरा अमेद पांडे मेरे साथ हैं पुस्पक सिर अलो यस सब्सक्राइब करेंगे और आपका जैसे पेपर हुआ उसके साब से आप अपने आपको जैज्ज थोड़ा सा कर सकते हैं तो अन एवरेज किस तरीके से जाएगा कट आफ इस बार का FCI का इसी के उपर बात करेंगे आपके साथ हम दोनों जी तो गाइज आज आपका एक्जाम हुआ और बहुत सारे बच्चों से बात हुई तो यही पता चला कि जो overall idea लगा हुआ है कि उन्हें GS में मज़ा आया सभी बोल रहे हैं कि बहुत बढ़े हां ल कैलकुलेटी था वैसे अगर देखा जाए क्वेस्टन वेरी इजी नौट डाट डिफिकल्ट पैटन भी वही था जो सर ने सिखाया था बस कैलकुलेटीव थोड़ा बन जाता और मैस से सर कैलकुलेटीव नहीं वनेगा तो फिर मज़ा ही क्या है मैंस में कुछ तो गेम होन पिता हूं कि definitely selection के chances काफी strong बन जाते हैं अगर 85 भी अरने minds 90% 99 percent अबाव आपकी accuracy है तो definitely आपको selection से कोई रही नहीं रोक सकता μια बहुत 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 जैपन कि फ्रहां बहुत किजिए उस चीज़ Celtics की कि Attक Committee weaker बिल्कुल नहीं होय है पर B प्रफिया इसके कट आफ पर डीटेल में बात करने से पहले दोस्तों हमारा फिलाल रंग भरेस अपने सेल चल रहा है होली कुधान में रखते हो और यहां पर आपको बहुत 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 बैतरी नितरीके से BMW का बाइक भी जीतने का मौका मिलेगा जीया बैंक एक्जाम है तो 70% प्लस 10% का आफ रहेगा फ्री टेस्ट बुक पास भी अवेलेबल रहेगा और यह पूरा सस्क्रिप्शन 12 मंस के लिए आपके पास है आप यहां पर इस डिसकाउन को पाने के लिए और प्लस जीतने के लिए आप कोड यूज करसकते हों आज़े यूकर यूज यूज अमित पी और पुश्पक पी आप दो में से कोई भी कोड यूज कर लीजे या कोई भी और पसंद्या faculty गर आपकी होगी, आप उनका भी code use कर सकते हो, जो आपके लिए काफी बहतरीन रहेगा, काफी important रहेगा, चलो, प्लस अगर आपने अभी तक channel subscribe नहीं किया होगा, तो जल्दी से हमारी channel को subscribe कर दीजेगा, ताकि आने वाले समय में आपको सारे sessions की ज discussion होगा, यह discussion भी इसी paper के around रहेगा, post specific और paper 3 के उपर हम cut off पे अभी बात नहीं करेंगे, उसके उपर हम बात भी आपके साथ discussion करेंगे, तो जो कोई भी तोड़ा confused होगा, तो उनको मैं बताना चाहता हूँ, कि हमारा discussion इस paper 1 को लेके होने वाला है, जो general जिसको माना गया है, उस angle में, ठीक है, चलो, यह phase 3 का वैसे, sorry, phase 1 का था, यह paper 2 की बात करते हैं, तो phase 2 में English 25, 25, reasoning 25, 25, numerical ability 25, general studies, यहाँ पे थोड़ा weightage ज्यादा बन जाता है, 45, 45, total 120 का यह paper आपका था, sectional timing थे, पर cut off उस angle में नहीं जाती, वो आपको पास overall रहेगी, 90 minutes का यहाँ पे scene रहेगा, ठीक है, अब एक point मुझे आपके साथ discuss यहाँ पे करना है, point यह है दोस्तों, कि last time, जब 19 की बात है, तब on an average, यह around कुछ cut off देखने को मिला था, average की बात इसलिए मैं कर रहा हूँ, because zone wise भी चीज़े होती है, तो इसलिए हमने overall average निकाल, अब हर zone के उपर बात करना थोड़ा सा possible नहीं होगा, क्योंकि काफी अलग-अलग students है, अलग-अलग zone के students है, तो इसलिए अभी जैसे exam खतम होने के आद हम बात कर रहे हैं, कि overall क्या scene रहेगा, इस बार का, हमारे exam के cut off क तो सर एक बार बात कर लेते हैं, यहां से ही discuss कर लेते हैं, कि यहां के इसके angle में क्या scene बनता है, तो सर ने जैसे कहा कि numerical ability, यहां पे थोड़ा calculated बन गया, English reasoning general studies, लोगों के attempt काफी अच्छे हैं, इंग्लिश में out of 25 लोगों ने 23 to 25 के बीच में काफी लोगों के attempt हैं, तो बात उसमें से बस एक बंदा ऐसा था, बाकि सब के attempt सर 24 से 25 हुए हैं, literally everything, so यहां पे भी 23 to 25 के आसपास का attempt पकड़ लेते हैं, general studies बहुत easy था, पर फिर भी यहां पे थोड़ा careful attempt करना पड़ता है, because गलती हो के chances थोड़ी गुंदाइश थोड़ी बढ़ जाती है, यहां पे attempt जो है, वो near about 30 से लेके, हम देखेंगे कि 40 तक का है, कुछ लोगों इस बारी थोड़ी 30 to 40 है, कुछ लोगों ने risk ली वो उन्होंने calculation में नहीं डाले, यह उन्होंने बात नहीं की, कि sir, अगर accurate attempt किया जा तो इसके बीच में attempt है, numerical ability के अंदर, sir, attempt का क्या scene रहा है, sir, मतलब अलग-अलग कहानी सुनने को है, मतलब अगर बात हुई, तो पहले बच्छा हो, जिसने हमने live call पर बात करी, एक ने 12 attempt किया, तो एक ने 18 attempt किया, फिर एक दूसरे बंतर से बात हुई, तो उसने 15 attempt किया, और एक ने 11 attempt भी करा है, तो यहाँ पर जो मेरे को लग रहा है, sir, good attempt क का जो category है, वो 15 नंबर से जाए, 15 से 20 नंबर ये good attempt जाएगा, अगर आप numerical ability में math की बात करो, तो calculating paper रहा है, और यह थोड़ा सा game bullet के रख देगा, यहाँ पर कहानी, तो अगर हम जोड भी लेता हूँ, मैं सारे के minimum minimum, तो अभी देखता हूँ, तो अभी देखता हूँ, 30, 15, रीजुनिंग में सार, दो सवाल ऐसा आया था, word formation, कि कितने word बन सकते है, वो हमेशा doubtful होता है, तो यह दो सवाल जो अगर बच्चों ने किया होगा, तो गल होने का chance ज़्यादा रहता हूँ, तो कुछ बच्चे उसको attempt ही नहीं करते हैं, तो यहाँ पर 20 नंबर जोडते है रीजुनिंग में और इंग्लिश में भी 20 नंबर के कॉर्णिंग लेके चलते हैं, यहाँ पर लिख लेते हैं कि क्या normally expected, क्या attempt होने चाहिए, 20 लेके चलते हैं, 20 लेके चलते हैं, और यहाँ में 15 लेके चलते हैं, मिनिमम की बात पर रहूँ पर लगा, यहाँ पर थोड़ा यहाँ पर attempt बन जाता है, इस तरीके से आपके questions या फिर आपके marks बन सकते हैं, अगर on an average निकाला जाए कि क्या expected cutoff जाएगा, तो expect cutoff का हम लोग directly number नहीं देंगे, because zone wise जाता है, तो वहाँ पर एक proper number देना थोड़ी गलत बात हो जाएगी, हम average या फिर एक range आपके सामने रख यह सही, यह सही, बड़ यहाँ पर अंग्रेजवी में थोड़ा लफडा रहता है, तो मैं sir, मेरे को लगता है, कि 75 नंबर से शुरुआत मैं करना चाता हूँ, तो 75 to 80 के आसपास के हम बात करेंगे, इसमें obviously 2-3 नंबर उपर नीचे हो सकते हैं, बस 75 to 80 के आसपास on an average इस बार cutoff जाएगा, normally cutoff इसी range में जाता भी है, कि zone wise देखा जा तो इसी range में cutoff भी देखने को मिलता है, इससे कम ही था, पर थोड़ा सा इस बार paper easy देखने को मिला, तो हम 2-4 marks यहां पर बढ़ा देते हैं, इस range में आपको cutoff बिल्कुल देखने को मिलेगा, जिनका attempt 85 और 87 और 84 गया हुआ है, बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, definitely अगर आपने accuracy साई से maintain की होगी, तो आप in हो, आप अंदर रहोगे, पर अगें वापस एक बार repeat क सिनारियों हमने कहा हुआ है, paper 2 और paper 3 के बारे में हम यहां पर discuss फिलाल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उसका data हमरे उतना accurate नहीं है, और दूसरा अगर आप exam देकर आए हैं, तो अभी देखो हो गया exam, यह आपकी cutoff भी हमने बता दी, अभी इसको वीडियो को देख लेना, लाइ exam की तयारी करनी है, हो सकता है, उस attempt में भी अगर accuracy बहुत तकड़ी हो, तो 74 सही हो जाया और 74 ही cutoff चली जाया, क्योंकि last year 73 ही थी, तो मतलब there is a chance, आप अच्छे से बस तो रहो और पढ़ते रहो, बिल्कुल, so yes, that's all from our side, हमारे side से, तो हम यहां रुख जाते, बट आप PCV faculty का code use कीजे, अमित पी या फिर पुश्पक पी, कोई बीच में space नहीं रहेगा, आप ये code use कर लिजेगा, आपको बहुत अच्छा सा discount भी available हो जाएगा, तो दोस्तों, हमारे तरब से बस इतना ही, happy holy to you all and your family members, and we'll see you in the next session, तब तक के लिए, bye bye, take care, safe रहिए, सुरक्षी रहिए, और अच्छे से बढ़त रहिएगा, तुरू अच्छे से बढ़त रहिएगा, तुरू अच्छे सानों से test book कर रहा है, लाखो बच्चों के सपने रंगी, चाहे SSC होया banking, teaching होया engineering, हर exam में test book super coaching ने दिया है आपका साथ, ये holy test book super coaching लाया है, दुगने रंग आपके पूरा करने के लिए, पाइए 90% तक का डिसकाउंट इस रंग भरे सपने सेल में, क्योंकि ये है जीत के रंग, होली के संग, इतना ही नहीं, आप एक BMW बाइक भी जी सकते हैं, तो अगर आप SSC, Bank, LIC, Teaching, Engineering, UPSC, State, PSC and Defense जैसे exams की तैयारी कर रहे हैं, तो अभी नीचे दिव लिंक पर क्लिक कीजिए और इन्रोल करिए टेस्ट बुक सुपर कोचिंग में